अज महा शिवरात्री है सभी शिवालियों में पूजा अर्चना शुरू हो चुकी है वही यूपी के और यांसले में यमुना नदी के किनारे बीहड में इस्तित महा काले शुर देव कली मंदिर पर कुछ अलग ही नजारा है यहां पर और यहीं नहीं आस्वास के कई चुनपदों से शुर धालू आते हैं भगवान भोलेनात का रुद्राविश्वेक कर पूजुन अर्चन करते हैं इसके साथ ही सुवर्ष शिवरात्री पर शनी दोश भी पढ़ रहा है ये योग बहुत ही कम देखने को आता है इसलिए शिवरात्री पर और अधिक श्रधालू के पहुचने को लेकर जलाप्रिशासन ने सुरक्षा व्यवस्ता के कड़ें देजामात किये और रहिया के देवकली मंदिर पर भगवान भोलेनात का पूचन अर्चन करने के लिए कल शाम से ही श्रधालू की भारे भीड जमा होने लगी और रहिया की यमुना नदी किनारें देवकली मंदिर पर वैसे तो कल शाम से ही श्रधालू के पहुचने का सिलसिला शुरू देव कली के नाम से चौना जाता है लोगों का मानना है यहां पर जो भी भग अपने मुराद लेकर आता है भगवान बोले रात उसकी हर मुराद को पूरा करते हैं पहले भी जब ये जनपत दस्यू प्रभावी जनपत था उस समय दस्यू भी भगवान बोले नात का रुद्रा विश्वेक करने के लिए आते रहते थे इसके साथ ही इस मंदिर के कई रहस्ये हैं जिनको आज तक सुलजाया नहीं जा सका पताया जाता है इस मंदिर का शिर्लि जालोर, फरोखाबार, जहांसी, लकनव, सहित, प्रदेश के कोने-कोने से श्रधालू कामर ले कराते हैं श्रधालू के भीड को देखते विए सलाप्रशासे ने सुरक्षा विवस्था के कड़े इंतिजामात किये हैं परव है, आप देखली मंदिर में दर्फन करने के लिए आए हैं, यहां मंदिर की क्या मानिता है? कहां कहां पर दालू आते हैं कि किन-किन जनपनों से आते हैं? यहां पर पूरे यह तरे अमानकी चली पुरे प्रदेश भर सी आते हैं से आते हैं कि अ बढ़ा करते हैं ताकि अ हरुए बाबा की धाम की महिमा भी अपा रहें और निलयक्टों ज़ोली कत Works कर देए हैं